जैसे कि आप लोग देख रहे हैं सामने प्लेट में कडाही मटन रोटी और चावल खाने का चैलेंज होने चल रहा है यह चैलेंज कैसे लगेगा आईए पाउन लहाबादी जिसे मिलकर बात करते हैं जैसे कि आप लोग देख रहे हैं इस चैलेंज में दो महरती बैठ चुके हैं और दोनों ही पूरी तरह सिक्दम कमरकस के बैठ चुके हैं कि आज इनाम किराशी ले जाएंगे तो हम ही लेकर जाएंगे तो देखना है कि सबसे पहले इस थाली को खाली करके साथ सुरूपे करने कर दिया जाता है और चालू हो चुका है तो यहां पर दोनों लोग भी चालू हो चुके हैं बहुत बढ़ियां दोनों ही चैलंजर बिल्कुल फॉम में और देखते हैं और बहुत गजब ढ़ंग से इस समय राजू रोटी और बोटी का चैलेंज कर रहे हैं वहीं पर संकर बैठे हैं राजू का साथ देते हुए लेकिन संकर की जो स्पीड है बाइट लगाने का जो सब्सक्राइब का है और एक रोटी एक बार में राजू जी सोच रहें उड़ा लें उसके बाद रोटी जब तक है तब तक है बजट बना लेंगे तब ही ठीक है नहीं क्योंकि संकर जी चावल में बहुत बड़े स्पीडर है लेकिन आज अगर तोड़ तोड़के खाओग लगाना चाहते हैं और संकर को पीछे कर ना चाहते हैं लेकिन संकर। साथ मिलेकर चल रहे हैं सोच रहें कि दोनों चीज साथ मिलेकर चलेंगे तो हमारे लिए प्लस और लेसुन के लिए लोग लडाई कर रहे हैं और देखते हैं और पूरी तरह से मटन को हड्डियों से अलग करते हुए नजर आ रहे हैं सोच रहे हैं कि सबसे पहले जो ब्रेकर का काम है उसके बाद फिर देखते हैं क्या होता है और जब तक संकर सब अलग कर रहे हैं तब तक राजू कई बाइट मार चुके है चावल के और जो बाइट ले रहे हैं बहुत हाई स्पीड में ले रहे हैं सोच रहे हैं कि अगर हम जीतेंगे तभी इनाम की राशी पाएंगे और यहां पर शंकर पूरी तरह से जिस हिसाब से अपना बाइट चला रहे थे थोड़ा सा बाइट में नहीं बाइट में प्रेकर नहीं लगा है क्योंकि हड्डियों को द्यान से देखकर खाना होगा मठन को बहुत बढ़ी नही मेरे और तीन मिनट में लगवग लगवग काफी हद तक का यह लोग भी अपना शफर कर चुके हैं और मंजिल पर पहुंचने के लिए बहुत ज्यादा समय नहीं लगेगा ऐसा लग रहा है और देखते ही देखते संकर पूरी तरह से हड़ी को अलग कर लिए हैं और हड़ी परफार्मेंश पूरी तरह से मिलाना चाह रहे हैं और पानी को पी लेते हैं उसके बाद फटा फटा उड़ाते हैं और जो पाइट लगा रहे हैं संकर बहुत तेजी की बाइट लगा रहे हैं अब थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा और यहां पर देखते हैं और समझ रहे हैं कि थोड़ा सा घवरा गए हैं कि अब संकर जी पहुंच गए हैं विल्कुल नो स्टोप चैलेंज में तो आप मुश्किल हो जाएगा हमारे लिए वह तो बहुत अच्छी तरह से अंधियों को निकालते हुए संकर गए थे तब राजू इतना जो है आगे बढ़ गए थे लेकिन राजू के जो परफार्मेंस है उस परफार्मेंस को पूरी तरह से मात देते हुए संकर एक दम भागते चले जा रहे हैं मंजीर और देखते हैं गया और देखते हैं दर आपर पर संकर को हंडेट परसेंट हारने में बदल देते हैं कि अंध्याज को अब जैसे कि आप लोग देख रहे हैं इस चैलेंज में राजू और संकर बहुत ही गजब धंग से मंजिल के और भागना चाहें राजू तो पहले बहुत अच्छी स्पीड लगाया रोटी जैसे खतम हुई चावल में जैसे ही राजू आये पूरी तरह से इनकी स्पीड डाउन हो हो गई और संकर देखते ही देखते इस चैलेंज को जीत गए और इनाम की जो राशी है उनके हाथ में भी पहुंच चुकिए पैसा मिल्या वहां कितना है तो यह क्या कर रहे हैं तो रोटी में भी आज काफी अच्छी स्पीड लगाया तो दोनों लोगों को धन्नवाद करत करते रहें मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्नवाद